दोस्तों नमस्कार। आज इस अंक में मैं आपको भारत की एक ऐसी शख्सियत के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को मालूम होगा और वो जनरेशन जो लेट नाइन्टीज़ या 2000 के बाद में पैदा हुई है, उनको तो बिल्कुल मालूम नहीं होगा। मैं उस शख्सियत को इसलिए याद कर रहा हूँ क्योंकि अभी पिछले महीने 25 फरवरी को उनकी जयंती थी। इस गुमनाम शख्सियत का नाम Balraj Madhok है। Balraj Madhok की पहली स्पीच की स्पीच पहली बार मैंने देहरादून में सुनी थी, जब वो पटेल पार्क में आए थे। Balraj Madhok ने उस स्पीच में अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी की धज्जियाँ उड़ा दी थी। मुझे समझ में नहीं आया कि वो क्यों ऐसा बोल रहे हैं। बाद में लोगों ने बताया कि वो भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष थे और उन्हें लाल कृष्ण आडवाणी ने पार्टी से निकाल दिया था। Balraj Madhok भारत के एक राष्ट्रवादी विचारक, राष्ट्रीय स्वयं संघ के प्रचारक, जम्मू कश्मीर प्रजा परिषद के संस्थापक और मंत्री, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के संस्थापक, भारतीय जनसंघ के एक संस्थापक और अध्यक्ष थे। ये 1960 के दशक में एक वरिष्ठ राजनेता हुआ करते थे। वे लोकसभा में दो बार सदस्य रह चुके हैं। वो गणमान्य शिक्षाविद, विचारक, इतिहासवेत्ता, लेखक एवं राजनीतिक विश्लेषक भी थे।
वो कभी भी खरी खरी कहने में कभी हिचकते नहीं थे, न किसी के सामने अपनी बात रखने में हिचकते थे। किसी दौर में वो भारत की दक्षिण पश्चिमी राजनीति के सिरमौर हुआ करते थे। 1960 के दशक में उन्होंने गौहत्या विरोधी आंदोलन का भी विरोध किया था, का नेतृत्व किया था। Balraj Madhok का जन्म 25 फरवरी 1920 को जम्मू एवं कश्मीर राज्य के स्कार्दू में हुआ था। उनका परिवार मूलतः जम्मू का एक खत्री परिवार था, जो आर्य समाज से निकट से जुड़ा हुआ था। उनके पिता जगन्नाथ मधोक पश्चिमी पंजाब के गुजरांवाले जिले के जालेन के रहने वाले थे। वे जम्मू कश्मीर रियासत के लद्दाख डिवीजन में एक कर्मचारी थे। Balraj Madhok का बचपन जालेन में ही बीता। उन्होंने श्रीनगर और जम्मू के प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज में शिक्षा पाई। उच्च शिक्षा लाहौर विश्वविद्यालय के दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज में हुई। उन्होंने 1940 में इतिहास में ऑनर्स के साथ बीए किया। विनायक दामोदर सावरकर, भगत सिंह और मदन लाल ढींगरा उनके आदर्श हुआ करते थे। सन 1938 में 18 साल की उम्र में अपने छात्र जीवन में ही वे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से के संपर्क में आए और जिसे वे आर्य समाज के विचारों के निकट समझते थे। 1942 में भारतीय सेना में सेवा कमीशन का प्रस्ताव ठुकराते हुए उन्होंने आरएसएस के प्रचारक के रूप में देश की सेवा करने का व्रत लिया। यानी कि 1942 में उनको भारतीय सेना में कमीशन मिल रहा था, लेकिन उन्होंने भारतीय सेना नहीं ज्वाइन की और आरएसएस के प्रचारक के रूप में अपनी सेवा को देने का प्रण किया। 1942 में उन्हें जम्मू में आरएसएस के प्रचारक का दायित्व समझा गया, सौंपा गया। लगभग आठ मास तक उस कार्य को करते हुए उन्होंने संघ के एक नेटवर्क खड़ा किया। 1944 में सिर्फ 24 वर्ष की आयु में श्रीनगर के DAV post graduate degree college में इतिहास के प्रोफेसर बन गए। यहाँ भी उन्होंने संघ कार्य जारी रखा। उन्हें कश्मीर घाटी में संघ का नेटवर्क खड़ा कर दिया। अगस्त उन्नीस में पाकिस्तान बनने के बाद पूरे पूरे जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान के षड्यंत्र पूरे उफान पर था। जवाहरलाल नेहरू शेख अब्दुल्ला की मोहब्बत में गिरफ्तार थे। जिन्ना की हार्दिक इच्छा थी कि संपूर्ण कश्मीर पर पाकिस्तान का शासन हो जाए। वे जम्मू कश्मीर के डोगरा सिंधु शासक को पदच्युत कर घाटी में इस्लामी शासन की स्थापना करना चाहते थे।
पाकिस्तान से भागकर आने वाले हिंदू शरणार्थी कुछ श्रीनगर में भी आए, कुछ संघ की शाखाओं में भी आने लगे। इन लोगों से मधोक ने गुप्त सूचना एकत्र की, जिसे पता चला पाकिस्तान 31 अक्टूबर को कश्मीर पर आक्रमण करने की योजना बना रहा है। ये सूचना उन्होंने अधिकारियों को भी बता दी थी। महाराजा कहने पर मधोक ने 23 अक्टूबर को श्रीनगर हवाई अड्डे की रक्षा के लिए 200 राष्ट्रीय स्वयं स्वयंसेवक तैयार किए थे। समय आने पर यह राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ स्वयंसेवक बहुत काम आए। 1948 में Balraj Madhok दिल्ली आ गए और पंजाब विश्वविद्यालय कॉलेज के में शिक्षण करने लगे, जो पंजाब से आए शरणार्थियों को शिक्षा के लिए स्थापित किया गया था। बाद में वे विश्वविद्यालय से एफिलिएटेड डीएवी कॉलेज में इतिहास के प्रोफेसर बन गए। उन्नीस सौ इक्यावन में उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की स्थापना की। दोस्तों, यहाँ पर याद रखना चाहिए कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, जो आज की भारतीय जनता पार्टी की स्टूडेंट विंग है, उसके फाउंडर Balraj Madhok साहब थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने उन्नीस सौ इक्यावन में जब भारतीय जनसंघ की स्थापना की तो मधोक उनके संपर्क में आए और पार्टी का प्रचार और विकास में हाथ बटाया। उन्हें पार्टी का संस्थापक सचिव बनाया गया, फाउंडर सेक्रेटरी जिसे बोलते हैं अंग्रेजी में। दिल्ली और पंजाब में पार्टी को बढ़ाने का काम मधोक को सौंपा गया। उन्होंने दोनों जगह जनसंघ की राज्य इकाई की स्थापना की। इसी साल मधोक ने आरएसएस की छात्र इकाई ABVP की स्थापना की। इसके बाद मधोक निरंतर बढ़ते रहे। मधोक उन्नीस सौ इकसठ में नई दिल्ली से लोकसभा का चुनाव जीते। उन्नीस सौ इकसठ में उन्नीस सौ में उन्हें भारतीय जनसंघ का अध्यक्ष बना दिया गया। उन्नीस सौ सड़सठ में उन्हीं के नेतृत्व में पहली बार पार्टी ने देश भर में चुनाव लड़ा और पैंतीस सीटें जीती। वो खुद भी दूसरी बार दिल्ली से संसद सांसद बने। दिल्ली में जनसंघ ने सात में से छह सीटें जीती थी। उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में दिल्ली में सात में सीटों में से छह सीटें दिल्ली में जनसंघ ने जीती थी। ये पूरा का पूरा श्रेय जो है Balraj Madhok को ही जाता है। उन्होंने उन जगहों पर जीत हासिल की जहां कोई उम्मीद नहीं कर सकता था। यही नहीं, पंजाब में जनसंघ की संयुक्त सरकार बनी थी और उत्तर प्रदेश और राजस्थान सहित आठ प्रमुख राज्यों में जनसंघ मुख्य विपक्षी दल बनने में सफल हुआ। इसके बाद जनसंघ की विपक्षी दल के तौर पर पुख्ता पहचान बन गई थी।
उन्नीस सौ अड़सठ में जनसंघ अध्यक्ष दीनदयाल उपाध्याय की मुगल सराय में हुई हत्या के बाद जब भारतीय जनसंघ ने उनकी जगह अटल बिहारी वाजपेयी को अपना अध्यक्ष चुना, तभी से Balraj Madhok के राजनीति में हाशिए में जाने का सिलसिला शुरू हो गया। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की हत्या के बाद अटल बिहारी वाजपेयी को जनसंघ का अध्यक्ष बनाया गया और Madhok साहब की अटल बिहारी वाजपेयी से नहीं बैठती थी, कोई नहीं बैठती थी, उसके बारे में मैं थोड़ा आगे बताऊंगा। लेकिन तभी से जब अटल बिहारी वाजपेयी अध्यक्ष बन गए तो Balraj Madhok को किनारे करना शुरू कर दिया गया। जानकारों का कहना है कि वाजपेयी और Madhok दोनों ही काफ़ी महत्वाकांक्षी थे और दोनों ही आगे आना चाहते थे। वाजपेयी Madhok की तुलना में अधिक उदार थे, इसीलिए दूसरे लोगों को अधिक स्वीकार थे। वाजपेयी साहब को इवन आज की डेट में कांग्रेस वाले याद करते हैं सिर्फ इसलिए कि बहुत ज़्यादा वो उदार हुआ करते थे, जबकि Balraj Madhok कट्टर थे। उन्नीस सौ इकहत्तर में लोकसभा चुनाव वो नई दिल्ली से हार गए। शांति भूषण वाजपेयी वहां से इलेक्शन जीत गए थे। उसी वर्ष इंदिरा गांधी ने बांग्लादेश को मुक्त करवाया, जिससे जन सामान्य के में कांग्रेस के प्रति भारी समर्थन व्याप्त हो गया था। अपने विचारधारा के से प्रतिबद्ध होने के बावजूद Balraj Madhok की छवि एक इम्प्रैक्टिकल पॉलिटिशियन के रूप में रही, अव्यवहारिक नेता जिसे बोलते हैं। कहा जाता है कि अपनी बेबाक छवि के कारण उनकी पार्टी ने कई वरिष्ठ नेताओं से नहीं बनती थी। उसमें से एक लाल कृष्ण आडवाणी भी थे। यही कारण है कि जिस जनसंघ की स्थापना और उसे बढ़ाने में उनका खास योगदान रहा, एक दिन उसी से उन्हें लाल कृष्ण आडवाणी ने निकाल दिया था। फरवरी 1973 में कानपुर में जनसंघ की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सामने Madhok ने एक नोट पेश किया, जिस नोट में Madhok ने आर्थिक नीति, बैंकों के राष्ट्रीयकरण पर जनसंघ की विचारधारा के उलट बातें कही थी। इसके अलावा Madhok ने कहा था कि जनसंघ पर आरएसएस का असर बढ़ता जा रहा है। Madhok ने संगठन मंत्रियों को हटाकर जनसंघ के कार्यप्रणाली को ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाने की मांग भी उठाई थी। लाल कृष्ण आडवाणी उस समय राष्ट्रीय जनसंघ के अध्यक्ष थे। वे Madhok की इन बातों में से इतने नाराज हुए कि आडवाणी ने Madhok को पार्टी के अनुशासन तोड़ने और पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने की वजह से उन्हें तीन साल के लिए पार्टी से बाहर कर दिया। ये उन्नीस सौ तिहत्तर में कानपुर में हुआ था। जब मैंने Madhok साहब का भाषण सुना था, वो 1975 का शुरुआत का महीना था, फरवरी या मार्च का महीना होगा। इमरजेंसी उस समय नहीं लगी थी। मैं ग्यारहवीं में पढ़ता था, देहरादून गया गया था।
इसके बारे में दूसरी कहानी यह है कि पार्टी नेतृत्व ने उन्हें एक रिपोर्ट बनाने को दी थी। मधोक ने वो रिपोर्ट पार्टी अध्यक्ष को सौंप दी थी। इससे पहले कि इस रिपोर्ट पर विचार किया था, Balraj Madhok ने कहा, का कहना है कि आडवाणी ने कुछ पत्रकारों को लंच पर बुलाया और उस रिपोर्ट को कॉपी को दे दिया। अगले दिन जब वो रिपोर्ट अखबारों में छपी तो मधोक से पूछा गया कि ये रिपोर्ट प्रेस में के हाथ में कैसे पहुंची। मधोक ने इस आरोप से इतने नाराज हुए कि उन्होंने उसी समय अधिवेशन छोड़कर बाहर निकल गए। वे पहले रेलवे स्टेशन पहुंचे और फिर रेलवे लाइन के सहारे चलते चलते अगले स्टेशन पहुंचे और वहां से उन्होंने दिल्ली के लिए ट्रेन पकड़ी। सोचो, कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन से चलते चलते अगले रेलवे स्टेशन तक पहुंचे। शायद वो रूरा पड़ता है मेरे ख्याल में, अगर दिल्ली की तरफ को जा रहे थे तो, और फिर रूरा से उन्होंने दूसरी ट्रेन पकड़ी होगी। मधोक को लगता था कि जिस तरह दीनदयाल उपाध्याय की भी हत्या की गई थी, उसी तरह उनकी भी हत्या हो सकती है। अब यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि दीनदयाल उपाध्याय की हत्या किसने की थी, किसने करवाई थी, वो एक अलग बात है। इसी तरह उनकी भी हत्या हो सकती है, इसीलिए उन्होंने कानपुर स्टेशन से ट्रेन पकड़ने के बजाय अगले स्टेशन से ट्रेन पकड़ना उचित समझा। Balraj Madhok के दिमाग में कुछ था कि दीनदयाल उपाध्याय को मुगलसराय रेलवे स्टेशन से पहले गाड़ी से फेंका गया था, हो सकता है मुझे भी फेंका जाए। और दीनदयाल उपाध्याय के बाद में कौन प्रधानमंत्री, कौन जनसंघ का अध्यक्ष बना, वो आप सब जानते हो। पार्टी से निकलने के बाद वो इतने दुखी हुए कि उन्होंने दोबारा फिर पार्टी में ज्वाइन नहीं किया। उन्होंने राजनारायण से मिलकर चौधरी चरण सिंह के नेतृत्व में भारतीय लोकदल बनवाया। बीएलडी चरण सिंह की पार्टी थी, जो मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट जाने के बाद में प्रधानमंत्री बने थे। लेकिन तभी आपातकाल लग गया और मधोक मधोक को गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें अठारह महीने जेल में रहे। आपातकाल समाप्त होने के बाद जब जनता पार्टी बनी तो मधोक भी उसमें शामिल हो गए। चरण सिंह, राजनारायण और भारतीय जनसंघ तीनों ने यह तय कर लिया था कि Balraj Madhok को जनता पार्टी की मुख्य धारा से अलग रखना है। मधोक फिर अलग थलग पड़ गए। इमरजेंसी के बाद चरण सिंह ने, राजनारायण ने और जनसंघ ने यह सोच लिया था कि Balraj Madhok को अलग रखना है, यानी कि चरण सिंह और राजनारायण भी अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी के चंगुल में आ चुके थे। मधोक फिर अलग, मधोक जनसंघ से जनता पार्टी के विलय में खिलाफ थे। उन्नीस सौ उन्यासी में उन्होंने जनता पार्टी त्याग दी और अखिल भारतीय जनसंघ नाम से जनसंघ को पुनः जीवित करने के प्रयत्न किया। उन्होंने अपनी पार्टी को बढ़ाने की हर संभव कोशिश की, लेकिन सफलता हासिल नहीं हुई।
छियानवे वर्ष की उम्र में 2 मई 2016 में Balraj Madhok साहब का नई दिल्ली में निधन हो गया। Madhok साहब की बीबी का नाम कमला था, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थी। उनके दो लड़कियां हैं। अपनी उम्र के लास्ट डिकेड में वो इतने सक्रिय नहीं रह गए थे, किंतु बीच-बीच में वे न्यू राजेंद्र नगर आर्य समाज के कार्यक्रम में भाग लेते थे। वो ज़्यादातर समय किताबों को पढ़ने में ही लगाया करते थे, जो नॉर्मली उस उम्र के लोग बाग करते हैं या उस उम्र में जाने के बाद लोग बाग करते हैं। अपने अंतिम दिनों में वे बीमार ही चल रहे थे और उन्होंने नई दिल्ली में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में भर्ती कराया गया था। जब वो निधन, जब उनका निधन हुआ था तो एम्स में नरेंद्र मोदी और लाल कृष्ण आडवाणी जैसे कई बड़े नेता उनकी संवेदना व्यक्त करने के लिए गए थे। यहाँ ये बताना जरूरी है कि बहुत कम लोगों को पता है कि Madhok भीमराव अंबेडकर के भी नज़दीकी थे और अंतिम दिनों में अक्सर उनके 26 अलीपुर रोड वाले निवास पर मिलने जाया करते थे। वे पूरे भारत में गौ हत्या पर प्रतिबंध चाहते थे। उन्हें पूरे भारत में घूमकर गौ हत्या विरोध का माहौल बनाने की कोशिश की थी। उन्नीस सौ अड़सठ में पहले नेता थे जिन्होंने अयोध्या में बाबरी मस्जिद हिंदुओं के हवाले करने की मांग उठाई थी। उन्नीस सौ अड़सठ में, सोचो, ऐसे नेता को जनसंघ ने या आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी के जो सो कॉल्ड बड़े-बड़े लीडर हैं उन लोगों ने धुतकार दिया था अपने ईगो के चक्कर में। उसके बदले में उन्होंने हिंदुओं द्वारा मुसलमानों के लिए एक भव्य मस्जिद बनाने की पेशकश भी की थी। Balraj Madhok राजनीति में राजनीति के असली संस्थापक थे। राजनीति के मतलब भारतीय राजनीति के, स्वतंत्र भारत की राजनीति के। उन्होंने अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के साथ मिलकर भारतीय जनसंघ की स्थापना की थी, लेकिन श्यामा प्रसाद मुखर्जी अधिक दिन जीवित रहे और जल्दी ही उनका निधन हो गया। उन्होंने भारत विभाजन से पहले ही हिंदुत्व राजनीति के में कई चीज़ें लिख दी थी। उन्होंने कई पीढ़ियों पर अपनी छाप छोड़ी थी, जिसमें आडवाणी, सुब्रमण्यम स्वामी और नरेंद्र मोदी भी शामिल थे। इनके ऊपर उनकी छाप है।
उन्होंने पहले अपने मित्रों और फिर सहयोगियों को नाराज़ किया और नाराज़गी का ये दायरा बढ़ता चला गया और अंततः वे अलग थलग ही पड़ गए। शायद दीनदयाल उपाध्याय की हत्या के बाद वो मानते थे कि जनसंघ का नेतृत्व करने की क्षमता सिर्फ़ उनमें ही है, दूसरे किसी में नहीं है। उनकी इस धारणा को ना तो उनके सहयोगियों ने माना और ना ही संघ ने। यही कारण है कि उनके असंतोष और निराशा बढ़ती गई और वे अपने सहयोगियों और संघ के बारे में अनाप शनाप बोलने लगे थे। वो संगठन कौशल और लोगों की जोड़ने की कला को सीख नहीं पाए और यही उनके राजनीतिक पतन का कारण बना। ये जानकार लोग विवेचना करते हैं। Balraj Madhok ने भारतीय अल्पसंख्यकों के कथित भारतीयकरण की अवधारणा दी थी। उनका कहना था कि Balraj Madhok क्या कह रहे हैं, मुसलमानों को भारत की मुख्यधारा में लाने की जरूरत है। इसके लिए दो कदम जरूरी हैं। पहला कदम यह है कि उनके दिमाग से निकालो कि मुसलमान ने कारण तुम्हारी संस्कृति बदल गई है। संस्कृत तुम्हारी वही है जो भारत की है, भाषा तुम्हारी वही है जो तुम्हारे माँ बाप की थी। उर्दू हिंदी का एक उर्दू हिंदी का एक शैली है, मैं भी उसे पसंद करता हूँ क्योंकि मेरी शिक्षा भी उर्दू में हुई है, लेकिन उर्दू मेरी भाषा नहीं है, मेरी भाषा पंजाबी है। दूसरी बात, उन्होंने उन्हें ये बताओ कि देश माँ की तरह है, सारे जापानी बौद्ध हैं, वो भारत आते हैं, उन्हें पुण्यभूमि मानते हैं, लेकिन वो जापान से प्यार करते हैं। हिंदुस्तान में इस्लाम के मजहब को पूजा विधि के रूप में क्यों कोई खतरा नहीं है, लेकिन यहाँ से नहीं चल ये यहाँ यहाँ ये नहीं चल सकता कि मोहम्मद को माने वो भाई है और बाकी काफिर है। ये Balraj Madhok के विचार थे। जापानीज बुद्धिस्ट कंट्री है, बुद्ध साहब हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं, लेकिन जापानीज अपने कंट्री को प्यार करते हैं, इंडिया को प्यार नहीं करते हैं। Balraj Madhok का ये कहना था कि अगर आप हिंदुस्तान में हैं तो हिंदुस्तान से प्यार करो, आप सऊदी अरेबिया से या जहाँ पर मुसलमान हैं वहीं उन्हीं कंट्री को प्यार मत करो। ये Balraj Madhok की विचार थे। कितने अच्छे विचार थे, इसके बारे में मैं निर्णय आपके ऊपर छोड़ता हूँ। भारत के विभाजन में मधोक भारत के विभाजन को मधोक ने कभी स्वीकार नहीं किया। बेचारे लाहौर में पढ़े थे, उनको बहुत दुख था कि भारत बट गया है। और आजीवन हर मंच पर ये बात उन्होंने 1975 के देहरादून वाले भाषण में भी कही थी कि जिन लोगों ने हिंदुस्तान को बांटा उन लोगों ने बहुत बड़ा पाप किया है और ये दुख मेरे साथ हमेशा रहेगा, जब तक मेरी आखिरी सांस है तब तक मैं इस दुख के साथ में रहूँगा। वो लिखते हैं, दुर्भाग्य से दुर्भाग्य ये हुआ कि उस समय हमने विभाजन तो स्वीकार कर लिया, लेकिन उसके निकलने वाले परिणामों को अनदेखा कर दिया। विभाजन ने दो बातें साफ कर दी, ये जो साझा संस्कृति को जो बात थी वो समाप्त हो गई। हर देश की साझा संस्कृति होती है, लेकिन कोई इसे साझा नहीं कहता है। विश्व में आज सबसे अधिक साझा संस्कृति अमेरिका की है। कितनी सही बात कही है। यहाँ पर मल्टी अमेरिका में multi cultural multi racial society है।
लेकिन वे भी उसे साझा नहीं कहते हैं, वो उसे अमेरिकन कल्चर कहते हैं। तो हिंदुस्तान में भी तो multi racial, multi lingual, multi cultural society है, तो वहाँ पर भी आप इंडियन कल्चर बोलो ना उसको, आप ये क्यों बोलते हो ये हमारा हिंदू कल्चर है, ये मुसलमान कल्चर है? That's what he wanted to say. Ganga के अंदर अनेक नदियाँ मिलती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट ही है सेट, लेकिन मिलने के बाद गंगा जल हो जाता है। यहाँ गंगा जमुनी की बात गलत है, जो ये सेकुलर हमारे बोलते रहते हैं गंगा जमुनी तहजीब, गंगा जमुनी तहजीब। अरे जमुना भी तो इलाहाबाद में गंगा से मिल जाती है, प्रयागराज में गंगा से मिल जाती है संगम में, उसके बाद तो गंगा ही रहती है। तो अगर आप हिंदुस्तान में कई कल्चर के साथ में आए हो तो आप यहाँ के संस्कृति के हिसाब से चलो, यहाँ के विचार के हिसाब से चलो। जब जमुना गंगा से मिल जाती है तो कोई गंगा के पानी को गंगा जमुनी पानी नहीं कहता, वो गंगा जल ही कहलाता है। ये उस आत्मा को मेरी छोटी सी श्रद्धांजलि थी, थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन फिर भी इनके बारे में मटेरियल इकट्ठा करने के लिए समय लगा। आज मौका था कि मैं आपके सामने इस पुण्यात्मा के बारे में कुछ बोलूं। अगर आपको इस पुण्यात्मा के बारे में कुछ और लिखना है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक करें, अपने दोस्तों यारों को व्हाट्सएप में जहाँ भी ये मौका मिलता है वहाँ पर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि मुझे आगे और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का प्रोत्साहन मिले। आशा है आप मेरी भावनाओं को समझते होंगे। ऐसे ही आप खुश रहिए, मस्त रहिए। टेक केयर, धन्यवाद। Good day, good night, whatever, wherever you are. Thank you. जय हिंद, जय भारत।